बद्दी के निमंतन मैदान में पहली मरतबा प्रशाशन उद्योग संग व समाजिक संसाय एक इशत के नीचे शामिल हुए मौका था यहां आयूजित किया गया क्रिकेट में जिसमें किताब पर पैंथर्स बटालियन ने खबजा किया उन्होंने रॉयल टाइटन प्रशाशन एकादश को 111 रनों से करारी मात दी बद्दी के निमंतर मैदान में आयूजित किये गये क्रिकेट में बीवी एन प्रिकेट लीग का खिताब पैंथर्स बटालियन और रॉयल टाइटन प्रशाशन एकादश के बीच खेला गया खितापर पेंथर्स बटालियन ने कब जा किया उन्होंने रोयल टाइटन प्रशाशन 11 को 111 रनों से करारी मात थी फाइनल मुकाबले में पेंथर्स बटालियन ने टॉस चित कर पहले बल्लेबाजी करने का निर्ने लिया टीम ने निधारित 15 ओवरों में 8 विकेट खोकर 160 रन बनाए और प्रशाशन 11 रोयल टाइटन के स्मक्ष 161 रन का लक्ष रखा पेंथर्स 11 के बादल ने सरवादिक 42 रन, सक्षमने 23, रोहितने 32, वाधित्यने शांदार 16 रनों का युगदान दिया बहुत ही बड़िया इवेंट आज जो उद्योगिक संग है सभी ने मिल जोल कर यहाँ पर आयोजित किया ना केवल ये लोगों के मिल जोल का मौका रहा बलकि प्रतिस परदा को भी इंप्रूव करता है हम चाहेंगे कि हम आगे को और गेम्स के भी यहाँ पर कॉंपिटिशन ओगनाईज करवाएं और सभी पददिकारी, सभी ओगनाईजर्स बहुत ही बढ़ाई के पातर है BBN Cricket League के सयोजक मुगेश चैन ने बताया कि क्षितर में पहलिवार ऐसा आयोजन हुआ है जिसमें प्रशाशन, उद्योग संग वा समाजिक संस्ताएं एकी छत के नीचे शामिल हुए सामंज्यस से आपस में बनाने का हमारा केवल मकस्त ऑृष। हम फुली तरह से सफल रहे हैं बहुत शेंदर देनाजा essentially अगली बार हम उनको जोड़ करे और इस तरह के करेंगे और इस तरह के लावावा भी तरह किस तरह की अग्तुएटिटीज आईवुजित करते रहें। प्रतिवाय चुपी हुई है और समाज में इधर उतर हम उनको सामने ला सके और हमारी खोशित किया गया इससे पहली हुए अन्य दो मैचों में प्रशाशन एकादश रोयल टाइटन ने रोटरी कलब बदी को रुमाचक मुकाबले में एक विकेट से माती बीवी एन आईए के अध्यक्ष शैलेश अगरवाल वा उपाध्यक्ष मुकेश चैन ने विजिता वा उपिजिताओं को इनाम दे कर समानित किया के चैनल के लिए बदी से ननलाल ठाकुरगी रिपोर्ट